हेलो क्यूटीज़, आज हम बात करने वाले हैं mygirlfriendisanalien के season 2 के episode 18 की। एपिसोड के स्टार्टिंग होती है xiaobu xiaoqi से कह रही थी कि अब जब तुम्हारे रिंग में हार्मोन्स कंप्लीट हो गए हैं तो जल्दी से बटन प्रेस कर दो, हम एकदम से ही अपने प्लेनेट पे चले जाएंगे। xiaoqi कहती है कि इसमें तो नॉर्मल हार्मोन्स ही हमने कलेक्ट किए हैं, हार्मोन एलिमेंट तो हमने लिया ही नहीं। xiaobu कहती है कि feng leng के पास अभी तक तो हार्मोन्स भी नहीं है, फिर वो उनका एक्सट्रैक्शन करेगा जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इससे अच्छा है कि तुम अभी बटन प्रेस कर दो और हम अपने प्लेनेट पे अभी चले जाएंगे। xiaoqi कहती है अगर ये हार्मोन्स मैं feng leng को दे दूँ तो क्या वो इनसे जल्दी हार्मोन एलिमेंट बना पाएगा। xiaobu कहती है कि इस रिंग से एक्सट्रैक्शन सिर्फ एक ही बार हो सकता है, फिर ये एक ऑर्डिनरी रिंग बन जाएगी। अब तुम सोच लो अगर तुम इन हार्मोन्स को feng leng को दे दोगी तो तुम्हारे पास कुछ नहीं बचेगा। xiaoqi कहती है कि मुझे feng leng पे पूरा भरोसा है, वो बहुत ही जल्दी हार्मोन एलिमेंट बना लेगा। xiaobu कहती है ठीक है तो मैं तुम्हारी रिंग को आर एन डी डिपार्टमेंट के कलेक्टर से कनेक्ट कर दूंगी, फिर तुम अपने हार्मोन उसमें ट्रांसफ़र कर देना। फिर दिखाते हैं xiaoqi ऑफिस में पहुंच जाती है, सारे कैमरास ऑफ कर देती है और अपने हार्मोन उस कलेक्टर में ट्रांसफ़र कर देती है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब केमिस्ट वहाँ पे पहुँचता है, जब वो देखता है कि इसमें तो बहुत सारे हार्मोन्स रखे हुए हैं, उससे वो हार्मोन एलिमेंट बना देता है और feng leng को दे देता है। feng leng कहता है कि कल तक तो तुम ये कह रहे थे कि उसमें कोई हार्मोन कलेक्ट नहीं हुए और आज ये हार्मोन एलिमेंट तैयार हो गया। केमिस्ट कहता है कि उसमें पहले से ही थे, शायद कलेक्टर ने रिएक्ट बाद में किया हो, वो रिजल्ट देर से देता हो, इसलिए हमें एलिमेंट्स आज मिले। feng leng कहता है ठीक है तो इस हार्मोन एलिमेंट की मास प्रोडक्शन शुरू कर दो और कलेक्टर को भी थोड़ा मॉडिफाई करो। फिर feng leng xiaoqi से कहता है कि हम डिनर नहीं कर पाएंगे आज रात, इस वीकेंड डेट पे चलेंगे। ऑफिस से जाने के बाद xiaoqi बहुत खुश हो रही थी कि अब से हार्मोन एलिमेंट बन गया, अब हम अपने प्लेनेट पे बहुत आसानी से जा पाएंगे, बहुत जल्दी चले जाएंगे। और वहीं पे एक जगह कंस्ट्रक्शन हो रही थी, वो वहीं पे उसको एक feng leng का फ़ोटो दिख जाता है, जिसको देख के वो सोचने लगती है कि जब मैं अपने प्लेनेट पे चली जाऊंगी तो मैं तुम्हें फिर कभी नहीं देख पाऊंगी। ये थॉट मुझे इतना दुखी, इतना सैड क्यों बना रहा है। तभी xiaoqi feng leng को ही देखे जा रही थी और अचानक से वहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल ही रही थी, एक लोहे की बीम उसके ऊपर आके गिरने ही वाली थी कि वो अचानक से हवा में ही रुक जाती है। xiaoqi देखती है ये कैसे रुक गई। वो अपने मैजिक ट्रिक भी इस्तेमाल करने की कोशिश करती है, अपनी पावर्स यूज़ करती है, बट उससे कुछ होता ही नहीं है, वो गिरती ही नहीं है। और जब वो देखती है कि वहाँ पे जियांगशी ने अपनी पावर से उसको रोका हुआ है। जियांगशी कहता है मैं अपने आप को दोबारा इंट्रोड्यूस करता हूँ, मैं नंबर 11 हूँ, मैं केप टाउन प्लैनेट का इंस्पेक्टर हूँ और नेक्स्ट चीफ के लिए प्रबल कैंडिडेट भी हूँ। ऑर्गेनाइजेशन को जब पता चला कि तुम्हारे यहाँ आने में कुछ प्रॉब्लम हो गई है तो उन्होंने मुझे तुम्हारी हेल्प के लिए यहाँ पर भेज दिया।
और कहता है कि नेक्स्ट तुम्हारे लिए हमारे पास काफ़ी इंपॉर्टेंट टास्क है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग पता चलता है कि किसी ने लैब में जाकर सारे कलेक्टर डिस्ट्रॉय कर दिए और हार्मोन एलिमेंट को भी डिस्ट्रॉय कर दिया। और वहाँ पर बस xiaoqi की आईडी मिली ये साबित करने के लिए कि ये सब कुछ xiaoqi ने किया होगा। तभी xiaoqi ऑफिस में आ जाती है तो सब उसको क्रिमिनल समझ रहे थे। तभी वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड आकर xiaoqi से पूछने लगता है कि तुम्हारी आईडी कहाँ पे है, एक्सप्लेन करो। xiaoqi कहती है मैं तो टेबल पे ही रहती थी, मुझे नहीं पता कि वहाँ पर कैसे चली गई। सिक्योरिटी गार्ड कहता है कि अगर तुम्हारे पास कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है तो हम तुम्हें पुलिस के पास ले जाएंगे, वो ही अपने आप उगलवा लेंगे सच्चाई। तभी वहाँ पे feng leng आ जाता है, वो कहता है कि किसने पुलिस की धमकी दी, मैंने मना किया था ना पुलिस को इन्वॉल्व नहीं करना है। सिक्योरिटी गार्ड कहता है कि हम तो सिर्फ डरा रहे थे कि इस चक्कर में कहीं सच्चाई बोल दे। feng leng कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसको डराने की, और अगर इसको हार्मोन एलिमेंट डिस्ट्रॉय करना होता तो अब तक वेट नहीं किया होता, इसने इतनी ज़्यादा हेल्प की इस हार्मोन एलिमेंट को बनाने में। सारे एम्प्लॉयज़ से भी कह देता है कि कोई किसी पे शक नहीं करेगा, इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उसके बाद रिजल्ट सबके सामने आ जाएगा और मैं चाहता हूँ उससे पहले सब एक दूसरे पे ट्रस्ट रखें। feng leng xiaoqi से कह देता है कि घर जाके थोड़ा रेस्ट कर लो, और उसे सब देख के कैंग बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहा था। xiaoqi रेस्टोरेंट में पहुंच जाती है तो मिस चाय उससे कहती है कि feng leng अब कितना ज़्यादा सेंसिबल हो गया कि अब वो अपनी गर्लफ्रेंड की इतनी ज़्यादा चिंता करने लगा है कि उस पर वर्कलोड बिल्कुल भी नहीं पड़ने देता और उसको इतनी जल्दी छुट्टी दे दी। तभी वहाँ पर जियांगशी आ जाता है, वो कहता है कि मुझे पता चला तुम्हारी लैब में क्या हुआ, feng leng ने तुम्हारे लिए कोई प्रॉब्लम तो क्रिएट नहीं की ना। xiaoqi कहती है नहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई, बस वो हार्मोन ना बहुत ही ज़्यादा कम है, अब हम एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे, ये काम काश मैंने कल ही कर लिया होता, बट उससे पहले ही किसी ने ये हरकत कर दी। जियांगशी कहता है तुम टेंशन मत लो और सच्चाई सबके सामने आ ही जाएगी, बस रेस्ट करो। फिर दिखाते हैं feng leng की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ मीटिंग होती है और उसमें कैंग कह देता है कि पहले तुमने इंसिस्ट किया था कि आर एन डी डिपार्टमेंट बनना चाहिए, अब जब बन गया था, एलिमेंट बन गया था, अब वो किसी ने डिस्ट्रॉय कर दिया, तुम्हारी वजह से हमारी कंपनी ने कितने ज़्यादा पैसे खो दिए हैं। अब जब तुमने इतना ज़्यादा ब्लंडर कर दिया है, अगर तुम कोई ढंग से एक्सप्लेनेशन नहीं देते हो तो तुम्हें 3 दिनों में रिज़ाइन कर देना चाहिए। और साथ में ये भी बोल देता है कि xiaoqi जब पकड़ी गई है कि उसने ये काम किया है तो उसको पुलिस के हवाले क्यों नहीं कर देते हो। feng leng कहता है कि xiaoqi ने ये नहीं किया, उसको किसी ने फ्रेम किया है, आप इतने इंटेलिजेंट हो, आप ये समझ नहीं पा रहे हो। दूसरी साइड दिखाते हैं xiaobu कह रही होती है कहीं ये काम जियांगशी ने तो नहीं किया। xiaoqi कहती है अगर जियांगशी ने किया होता ना तो वो अब तक रुकता नहीं, स्पेसशिप बुला लेता और हम सब अपने प्लेनेट पे चले जाते। बट फिर वो कहती है कि अच्छा ही है, थोड़े दिन और यहाँ पे रुकने का मौका मिल जाएगा, और खुश हो रही होती है। फिर दिखाते हैं feng leng ऑफिस में ही होता है और xiaoqi उसके घर जा रही थी, पर वो घर पे था नहीं, तो फिर वो मैसेज से ही बात करते हैं।
फैंगली भी xiaobu से बात कर रहा होता है, उससे मिलने की कोशिश करता है, बट xiaobu उसको इग्नोर ही कर रही थी। वो जब भी मिलने की बात करता था xiaobu मना कर देती थी। फैंगली सोचने में पड़ जाता है कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि उससे बात नहीं करना चाह रही है। xiaobu xiaoqi को बताती है कि अब जब भी मैं फैंगली से मिलती हूँ मेरे टॉर्टोइज बनने की परसेंटेज 99% हो जाती है, इसलिए मैं उससे मिलना नहीं चाहती। पता नहीं मुझे क्या हो गया है कि मैं एक अर्थ के छोटे मोटे वायरस को भी ठीक नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि उसे लगा था कि किसी वायरस की वजह से उसके सिस्टम में ये प्रॉब्लम आई है। फिर वो xiaoqi की रिंग को देख के कहती है कि अब तो इसका कोई यूज़ नहीं है, तुमने अब भी इसको पहना हुआ है। xiaoqi कहती है बस हाँ ऐसी पहनी हुई है। तो xiaobu उसको बताती है कि वैसे इसकी और भी यूज़ है, इसमें हम अपनी मेमोरी भी स्टोर करके रख सकते हैं। फिर दिखाते हैं xiaoqi वैसे तो सो रही थी बट उसको feng leng की याद आई जा रही थी कि कैसे feng leng ने उसको प्रोटेक्ट किया, और साथ में उसको एक दूसरी मेमोरी भी आ जाती है पहले की, पहली वाली मेमोरीज़ में से, और उसके रिंग में अजीब सी लाइट भी जल रही थी। नेक्स्ट डे दिखाते हैं feng leng एक प्रोफेशनल की टीम बुला लेता है सबूत ढूंढने के लिए कि कुछ पता चले किसने ये काम किया है, बट कोई सबूत नहीं मिलता। और दूसरी साइड कैंग अपनी बहन से कह रहा होता है कि तुम्हें पता नहीं दो रात पहले मैं कितना ज़्यादा कूल बन के यहाँ पे आया था और मैं अपने आदमियों को भी लेके आया था, हमने सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दिया, बट उन गधों ने गलती से हार्मोन एलिमेंट भी डिस्ट्रॉय कर दिया। उसकी बहन कहती है कि अब आगे से कोई मिस्टेक मत करना और ये काफ़ी बड़ा क्राइसिस है, feng leng को हटाने के लिए ये काफ़ी है। और वो ये भी कहती है कि हम उसका मेडिकल रिकॉर्ड्स नहीं ढूंढ पाए, वो बहुत ही ज़्यादा कॉशियस है, बट ये जो प्रॉब्लम क्रिएट तुमने की है इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा, हम feng leng को हटा सकते हैं। फिर दूसरी साइड दिखाते हैं फैंगली xiaobu को मैसेज करता है कि मैं तुमसे मिलने के लिए रेस्टोरेंट में आ जाऊं, बट xiaobu मना कर देती है कि नहीं मैं रेस्टोरेंट में नहीं हूँ। और बल्कि फैंगली वहीं पे खड़ा था, वो देख लेता है कि xiaobu तो यहीं है, ये झूठ क्यों बोल रही है। फिर जैसे ही फैंगली xiaobu के पास आने वाला था वो एकदम से छिप जाती है, बट फैंगली ने उसे पहले ही देख लिया था। वो उससे कहता है कि चलो फिर से किसी डेट पे चलते हैं, बट xiaobu हर बार मना कर देती है। जितनी बातें फैंगली पूछता है xiaobu किसी के लिए भी रेडी नहीं होती। तो बेचारा फैंगली लास्ट में यही पूछ लेता है कि तुम किसी और से तो प्यार नहीं करने लगी ना। फिर दिखाते हैं मिस चाय से xiaobu अपने सारे सिम्टम्स बताती है कि मुझे क्या हो रहा है। तो मिस चाय कहती है कि तो सिंपली तुम प्यार में पड़ गई हो। और तभी वहाँ पे feng leng xiaoqi के लिए आ जाता है और डॉक्टर जैंग मिस चाई के लिए आ जाता है। उसके बाद xiaobu सोच रही होती है कि xiaoqi तो मिशन कंप्लीट करने के लिए प्यार में है और मुझे तो इस सब की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं तो रोबोट ही हूँ, मुझे तो दूर ही रहना है। feng leng xiaoqi को एक डेट पे लाया होता है और वो ऐसी बैठी थी तो उसके पैर अपनी कोट से ढक देता है। वो कहता है कि तुम दुखी नहीं हो कि सब लोग तुम्हें ही ब्लेम कर रहे थे। xiaoqi कहती है कि अगर कोई मुझे डिलीशियस फ्राइड चिकन दे दे और मैं तो बस तारों को देखती रहूँ तो मैं इतने में ही खुश हो जाती हूँ। feng leng कहता है तुम्हें चिंता नहीं हो रही, लोग तुम्हें गलत समझ रहे थे। xiaoqi कहती है कि टेंशन लेने से मेरा क्या होगा, वो उनका बिजनेस है, उनको मैं गलत तो और वैसे भी मुझे और किसी से फ़र्क नहीं पड़ता जब तक बस तुम मुझ पर भरोसा करते हो।
पर feng leng टेंशन में था कि कल बोर्ड मीटिंग है और मैं क्या करूँगा, अभी तक मुझे कोई क्लू नहीं मिला। तो उसे खुश करने के लिए, उसको कंसोल करने के लिए xiaoqi उसे थोड़ा सा हक कर लेती है और फिर किस्सी देने लगती है। फिर दिखाते हैं नेक्स्ट मॉर्निंग feng leng फिर से कुछ सर्च कर रहा होता है, कोई क्लू मिले, फिर उसकी मीटिंग होती है। उसमें वो एक वीडियो दिखा देता है जिसमें साफ साफ दिख रहा था कि कैंग ऑफिस में घुसा और उसने सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दिया। कैंग अपनी वीडियो देख के एकदम से घबरा जाता है। वो कहता है कि अब जब तुम्हें कोई क्लू नहीं मिला तो तुमने मेरी एक वीडियो बना दी, एक फेक वीडियो बना दी। feng leng कहता है कि मेरे पास तो बस वीडियो है, मैं तो पुलिस को दे दूंगा, वही कंफर्म कर लेंगे कि ये ठीक है या गलत है। वैसे आप इतने टाइम से कंपनी में काम कर रहे हो, आपको ये नहीं पता कि हमारी कंपनी में सिर्फ एक कैमरा नहीं है और भी काफ़ी सारे कैमराज हैं। कैंग कहता है कि पहले तो तुमने ही कहा था ना कि इन्वेस्टिगेशन पुलिस के पास नहीं लेके जाते हैं, तो अब भी ऐसा मत करो वरना हमारी कंपनी का नाम ख़राब होगा। feng leng कहता है ठीक है, आप ठीक बात कर रहे हो, तो एक काम करते हैं, इसके चक्कर में जितना भी नुकसान हुआ है उसकी भरपाई आप करोगे और आपको 3 मंथ्स ऑब्जर्वेशन पीरियड में रखा जाएगा और साथ में xiaoqi से ही माफ़ी मांगो। फिर वो xiaoqi से माफ़ी मांगता है। xiaoqi कह देती है कि मुझे तो आपको thanks बोलना चाहिए। वो मन में सोच रही होती है कि अगर इसने ये काम नहीं किया होता तो अब तक तो मैं अर्थ से चली जाती, और फिर वो उसको thanks बोल देती है। feng leng उसको बताता है कि कैसे उन्होंने एक पुराना कैमरा ढूंढा जिसमें ये सब कुछ रिकॉर्ड हो गया था, और वो कहता है कि अब तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये प्रोजेक्ट फिर से जल्दी से स्टार्ट हो जाएगा। फिर दिखाते हैं कैंडी xiaobu को एनालाइज कर रही थी कि इसमें कहाँ पे प्रॉब्लम है, बट वो कहती है कि इसका सिस्टम तो बिल्कुल परफेक्ट है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जियांगशी xiaoqi से कह रहा होता है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है कि तुम हार्मोन एलिमेंट जल्दी नहीं ले पाई, अब जब ये प्रोजेक्ट फिर से स्टार्ट हो रहा है तो हम जल्दी ले पाएंगे और फिर अपने प्लानट पे आराम से जाएंगे। xiaobu कहती है कि हार्मोन एक्सट्रैक्शन का काम इस बार तो सेकंड टाइम हो रहा है ना, तो इस बार तो पहली बार से जल्दी हो जाएगा, जिसे सुन के xiaoqi थोड़ी सी दुखी हो रही थी। फिर दिखाती हैं xiaobu को एक डिलीवरी का मैसेज आता है। जब वो अपना पैकेज रिसीव करने जाती है तो वहाँ पे उसको फैंगली मिल जाता है, जिसको देख के वो वहाँ से जाने ही वाली थी, बट फैंगली उसको पकड़ लेता है। वो उससे पूछता है अगर तुम मुझसे गुस्सा भी हो तो मुझे रीज़न तो बताओ, कुछ तो बताओ। पर xiaobu सोचती है मैं इसे क्या बताऊँ कि तुम्हें देखते ही मैं टॉर्टोइज बन जाती हूँ, क्या तुम मेरी बात पे भरोसा करोगे। फैंगली xiaobu से कहता है कि बस तुम एक बार मेरी तरफ देख के कह दो कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती तो मैं तुम्हें फिर कभी नहीं ढूंढूंगा। xiaobu उसकी तरफ देख ही लेती है और फिर उसका टेम्परेचर बढ़ने लगता है तो वहाँ से एकदम से भाग जाती है और फिर टोर्टोइज बन जाती है। फैंगली भी उसके पीछे भाग रहा था, वो चारों तरफ देखता भी है बट xiaobu उसको कहीं नहीं मिलती और फिर उसको ढूंढता ढूंढता आगे भाग जाता है। ऑफिस में दिखाते हैं feng leng मीटिंग में कह रहा होता है कि 3 दिन में हम अपना प्रोजेक्ट फिर से स्टार्ट करेंगे। xiaoqi कहती है 3 दिन में ही? feng leng कहता है ज़्यादा लग रहा है ना, जल्दी से जल्दी सब अपना काम करो, 2 दिन में ही प्रोजेक्ट शुरू करते हैं। xiaoqi कहती है अरे ऐसा नहीं है, क्वालिटी भी तो चाहिए हमें वर्क की, क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना करे।
फिर दिखाते हैं feng leng xiaoqi को फिर से एक डेट पे ले जाता है और वहाँ पे आज xiaoqi ज़्यादा खुश नहीं थी। feng leng कहता है कि कल तो तुम ज़्यादा खुश थी और आज ऐसा क्या हो गया। xiaoqi ऐसी बहाने बना देती है कि इसमें थोड़ी मिर्ची ज़्यादा हो रही है। तो वो कहता है कि मेरी कार ट्रंक में पानी रखा है, तुम वो जाके पी लो। जैसे ही xiaoqi कार ट्रंक खोलती है उसे देख के वो काफ़ी सरप्राइज़ हो जाती है क्योंकि feng leng ने उसके लिए सरप्राइज़ तैयार किया था। और फिर यहीं पे ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.